टीवी रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 14 में बुद्धवार के एपिसोड में कैप्टेंसी टास्क को लेकर कंटेस्टेंस के बीच जमकर हंगामा देखने को मिला आपको बताते चले इस बीच टास्क के दोरान कविता कौशिक को घर का मुखिया बनाया गया वहीं टास्क के मुताबिक कंटेस्टेंस को दो परिवारों के रूप में बाटा गया एक परिवार की लीडर जैस्मीन बशीन और दूसरे परिवार की लीडर रुवीना दिलैक को बनाया गया वहीं अब काम बटने के बाद कीचन बेडरूम और बातरूम की दावेदारी इन लोगों को रखनी होगी इसमें कवीता कोशिक ने अपना फैसला सुनाया वहीं टास्क के दोरान रुबीना दिलैक ने कवीता कोशिक की कैप्टेंसी के तहट किसी भी काम को करने से मना कर दिया तो दोनों के बीच काफी बहस देखने को मिली रुबीना को लेकर अबिनो और कवीता में भी बहस देखने को मिली जिस पर कवीता कहती हैं ये हमेशा अपनी बीवी के लिए लड़ने आ जाता है वहीं रूबीना का कहना है कि उन्हें कवीता की कैप्टेंसी से परेशानी है जिसके बाद कवीता ने रुवीना से इसकी वज़ा पूची और कहा कि उन्हें काम ना करने का कोई अधिकार नहीं है इस दोरान दोनों में जमकर कहा सुनी हुई जहां रुवीना ने सुबा का नाश्ता बनाने से साफ साफ मना कर दिया तो वहीं अभीनो शुकला ने भी बरतन दोने से इंकार कर दिया बिग बॉस 14 से जुड़ी सभी लेटेस अबडेट के लिए जुड़े रहें लहरे के साथ